इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Palido-OD 3 Tablet ER का इस्तेमाल स्किजोफ्रेनिया यानी कि एक मानसिक विकार जिसके परिणामस्वरूप भ्रम या मतिभ्रम हो सकता है और यह व्यक्ति की सोच और व्यवहार करने की क्षमता को भी प्रतिकूल रूप से प्रभावित करता है और मेनिया के इलाज में किया जाता है। Palido-OD 3 Tablet ER खाने के साथ या बिना खाना खाए भी लिया जा सकता है। हालांकि इसे हर दिन एक तय समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद मिलती है। इसे अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार लें और अगर आप कोई खुराक लेना भूल जाते हैं तो जैसे ही याद आए तुरंत लें। डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा का सेवन अचानक बंद नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से आपके लक्षण और अधिक खराब हो सकते हैं। हालांकि यदि आपको न्यूरोलेप्टिक मैलिग्नेंट सिंड्रोम यानी कि एनएमएस, जिसे बुखार, मांसपेशी में अकड़न और बदली हुई कॉन्शियसनेस द्वारा पहचाना जाता है, का अनुभव हो तो इस दवा को तुरंत बंद कर दें। Some common side effects of this medicine include nystagmus, यानी कि involuntary eye movement and tremor. इससे चक्कर आने और नींद आने की समस्या भी होती है, इसलिए जब तक आप यह न जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक ड्राइव न करें या कुछ भी ऐसा न करें जिसमें दिमाग को एकाग्र रखने की आवश्यकता हो। अगर आप इस दवा का उपयोग कर रहे हैं तो आपको सावधानी बरतनी चाहिए क्योंकि इससे डायबिटीज विकसित होने का खतरा बढ़ सकता है, इसलिए ग्लूकोज की नियमित रूप से निगरानी करना बेहतर होता है। इस दवा का सेवन करते समय अगर आपके मूड या व्यवहार में कोई असामान्य बदलाव होता है, आप में नए या बिगड़ते जा रहे अवसाद या आत्मघाती विचार के लक्षण दिखें तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।